फाइनली bitcoin ने जो टारगेट हमने कल डिस्कस किया था सिर्फ 24 से 30 घंटे के अंदर, वो टारगेट, वो रिजल्ट चार्ट्स के ऊपर है। बावन हज़ार डॉलर को भी हिट कर लिया है bitcoin ने। इक्यावन आज दोपहर तक लेवल हिट हो गए थे और अब जो है यहाँ पे लेवल आ चुके हैं फिफ्टी टू थाउजेंड डॉलर के। जो टारगेट था वो आपके सामने है। अब मार्केट के अंदर बहुत सारे चेंजेस हुए हैं। इस पचास इक्यावन बावन के लेवल आने के बाद bitcoin की मार्केट कैप एक Trillion डॉलर से ऊपर पहुंच गई है। अभी कितना नंबर चल रहा है टोटल मार्केट कैप crypto का, bitcoin का बात करेंगे, लेकिन सुपर बुलिश है crypto market. Bitcoin super bullish, super duper bullish कह सकते हो, क्योंकि bitcoin अब रुकने का नाम नहीं ले रहा। जब बुल रन आता है, जब bitcoin का टाइम आता है, पंप का टाइम आता है, तो फिर पंप ही देखने को मिलता है, फिर रुकने वाली चीज़ें देखने को नहीं मिलती हैं। अप्रैल में होने वाली है bitcoin की हाल्विंग और ऑफिशियली बुल रन कहीं ना कहीं bitcoin एक तरह से ये स्टार्ट कर रहा है। पचास इक्यावन बावन पे आने के बाद अब मार्केट के अंदर बुल रन वाली सिचुएशंस यहाँ पे बन पा रही हैं। तो फिफ्टी टू थाउजेंड डॉलर के लेवल हिट कर लिए हैं bitcoin ने इस टाइम पे। सबसे पहला अपडेट आ रहा है कार्डेनो फाउंडेशन यानी कार्डेनो को लेके हैप्पी वैलेंटाइन डे अपग्रेड। कुछ अपग्रेड है यहाँ पे जो मैनेट पे लाइव हुए हैं आज के दिन। इंक्रीज क्रॉस चेन इंटरऑपरेबिलिटी और easy cross chain transaction verification, secure cross chain. तो कुछ ना कुछ अपडेट यहाँ पे कार्डेनो का आ रहा है और अभी एक डॉलर से नीचे लेवल चल रहे हैं कार्डेनो के। अगर हम मार्केट की सिचुएशन देखें, सबसे पहले 1.92 Trillion डॉलर का मार्केट कैप है। दो Trillion डॉलर नंबर हो जाएगा टच जल्दी ही और दो के करीब पहुंच गए। 84 बिलियन डॉलर आया 24 घंटे में। 43% यहाँ पे वॉल्यूम, जब वॉल्यूम अच्छा आ रहा है मार्केट के अंदर, 52% यहाँ पे बिट bitcoin की डोमिनेंस हो चुकी है। और फियर एंड ग्रीड इंडेक्स का मीटर चल रहा है 71 पे, यानी एक्सट्रीम ग्रीड जैसे मार्केट में हालात हैं। और अगर हम थोड़ा टॉप 500 क्रिप्टोज की बात करें, पिछले सेवन डे की परफॉर्मेंस की बात करें, तो ये है टॉप्स कुछ क्रिप्टोज जिसके अंदर विफ कॉइन है 151% है। वैन की हम डिस्कशन कर चुके हैं, ये भी अच्छा पंप हुआ है। ये दूसरा वैन है। सी के बी है, प्रोम आज चल रहा है 93%, सी के बी एक सौ बारह परसेंट पंप हुआ है। जेटा है, डिस्कशन हम जेटा का भी कर चुके हैं, माविया का भी कर चुके हैं, सब ने अच्छी परफॉर्मेंस दी है। 100% तक की इनकी परफॉर्मेंस रही है पिछले सात दिन के अंदर।
तो 1.9293 पे चल रहा है और bitcoin की मार्केट कैप आज एक Trillion का बैरियर तोड़ चुकी है। 1.01 Trillion डॉलर पे मार्केट कैप आ चुका है bitcoin का। ये एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है दो साल के बाद। पहले भी हिट कर चुका है bitcoin दो Trillion डॉलर तक मार्केट कैप पहले गई है, तो वापिस उन्हीं लेवल्स पे आए हैं, ठीक है। एक टाइम था जब बिलियंस डॉलर में चली गई थी मार्केट कैप पूरी crypto की। आज अकेला bitcoin एक Trillion डॉलर का मालिक हो चुका है यहाँ पे। नेक्स्ट अपडेट आ रहा है Hedera को लेके। हम पिछले कुछ दिनों से देख रहे हैं Hedera हैश ग्राफ के मार्केट के अंदर थोड़े सेंटीमेंट पॉजिटिव बन रहे हैं। छोटा सा कॉइन है, एक छोटा सा जेम है और hundred billion dollar chocolate manufacturer Mondelez join Hedera council. Mondelez की अगर हम बात करें तो ये कौन है? Hundred billion dollar chocolate manufacturer है। और क्या हुआ है, पार्टनरशिप समझ लीजिए, ज्वाइन किया Hedera को, एक बहुत बड़ी अपडेट यहाँ पे। तो as a Valentine day treat, Hedera has announce that MDLZ International has join the Hedera government governing council. तो एक बहुत बड़ी अपडेट, चॉकलेट मैन्युफैक्चरर बड़ा, ठीक है, और 91,000 इसके स्टाफ मेंबर्स हैं across is its multiple business units. तो बिल्कुल आप देख रहे हैं तीन चार महीने से, अक्टूबर से हम देख रहे हैं 2023 से मार्केट में बहुत अच्छी मूवमेंट चल रही है। पाँच महीने हो गए हैं, पांचवा महीना चल रहा है, मार्केट शानदार परफॉर्मेंस दे रहा है। In just twelve hour this smart trader made two million dollar on A I U S. नए कॉइन से बहुत सारे ट्रेडर्स वेल्स अपना अच्छा रिटर्न बना रही है। भैया साल है 2023-24, तो जो स्मार्ट वेल्स हैं वो नए कॉइन्स में छोटा सा इन्वेस्टमेंट करके बड़ा रिटर्न बना रही हैं। This trader paid a tip of 35 Ethereum and successfully snip the token A I U S first. और स्पेंट कितना इथीरियम खर्चा किया, 60 इथीरियम का खर्चा किया, एक लाख पैंसठ हज़ार डॉलर का। कितने खरीदे, छः हज़ार आठ सौ A I U S coin खरीदे और छः हज़ार एक सौ बावन यहाँ पे फिर बेचे हैं कितने के, फाइव एटी वन इथीरियम के। आप देखो मतलब क्या हो रहा है, स्मॉल इन्वेस्टमेंट से बड़ा रिटर्न, मिलियंस ऑफ डॉलर, छोटा पैसा लगा के ये स्मार्ट ट्रेडर्स, ये वेल्स करोड़ों रुपए बना रहे हैं मार्केट से। ये रियलिटी है, मिलियंस ऑफ डॉलर। आप देख रहे हो hundred dollar, one thousand, two thousand, कितनी स्टोरी हम कवर कर चुके हैं और ये आगे भी चलती रहेंगी जब तक मार्केट शानदार परफॉर्मेंस दे रहा है। और अभी भी 690 ए आई यू एस होल्ड कर रखे हैं छः लाख चालीस हज़ार डॉलर के, और टोटल इन्वेस्टमेंट था एक लाख पैंसठ हज़ार डॉलर का। तो जहां एक तरफ bitcoin 52,000 डॉलर को भी ब्रेक कर चुका है, उसी बीच क्या हो रहा है, bitcoin के बड़े बड़े मूवमेंट हो रहे हैं। 5,000 bitcoin निकले हैं अभी, कितने गए हैं, 259 मिलियन डॉलर के, और कहाँ जाते हैं, अननोन वॉलेट से Binance के ऊपर।
तो बिल्कुल मार्केट की सिचुएशन इतनी ज़बरदस्त है अभी तो एक एक तरह से बुल रन की आप यूँ समझ लीजिए शुरुआत हो रही है और जब पीक आएगा तब ये फियर एंड ग्रीड इंडेक्स का मीटर एक्सट्रीम ग्रीड के हाईएस्ट सौ नंबर पे ही पहुंच जाएगा। अभी भी अब देखो फियर एंड ग्रीड इंडेक्स बिल्कुल एक्सट्रीम ग्रीड जैसे हालात हो चुके हैं मार्केट के अंदर, लेकिन आपको समझदारी दिखानी है, आपको फोमो नहीं करना है, क्योंकि बहुत सारी नई एंट्रीज होंगी जिनको नहीं पता वो तो हाई लेवल पे भी खरीदेंगे, क्योंकि अब वो टाइम आ रहा है जब bitcoin में बहुत सारे लोग फिर से आने वाले हैं, क्योंकि बुल रन ही एक ऐसा टाइम होता है जो बहुत सारे लोगों को लेके आता है crypto के अंदर। तो आज bitcoin ईटीएफ के वर्ल्ड में क्या कुछ हुआ है थोड़ा उसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। bitcoin ईटीएफ के वर्ल्ड में तो चौदह फरवरी का डेट है, ब्लैक रॉक ने ऐड किए हैं दस हज़ार bitcoin पाँच सौ अठारह मिलियन डॉलर के और करंटली होल्ड एक लाख पाँच हज़ार bitcoin. आप देखो कितनी होल्डिंग बढ़ती जा रही है, एक महीने में एक लाख पाँच हज़ार तक नंबर आ गया है। बीस पच्चीस अभी हम एक महीने पहले डिस्कस कर रहे थे बीस पच्चीस हज़ार पे, और आठ ईटीएफ ने चौदह हज़ार bitcoin ऐड किए हैं सात सौ तीस मिलियन डॉलर के। Grey scale decrease one nine one two B T C ninety nine million dollar की। ये कुछ रहा है आज का हाल bitcoin ईटीएफ की दुनिया में। तो नेक्स्ट हम बात करेंगे सी के बी की। इस कॉइन के बारे में हम बहुत बार डिस्कस कर चुके हैं। अभी हमने लो कैप क्रिप्टोज में भी इसको लिस्ट में रखा था। अगर आपने वीडियो वॉच आउट किया होगा तो डेफिनेटली इसने जो रिजल्ट दिए हैं वो पिछले सात दिन में सौ परसेंट से ऊपर के हैं। पिछले सात दिन में सी के बी की जो कीमतें हैं वो सौ परसेंट तक ऊपर बढ़ी हैं, सौ परसेंट तक कीमतों में उछाल आया है सी के बी कॉइन का। नेक्स्ट अपडेट है Ldo को लेके, लिडो डाओ को लेके। Ldo pumps on news of use by Swiss bank. जी हाँ, कनेक्शन जुड़ता हुआ Swiss Bank के साथ किसका? Ldo का। Ldo ये कॉइन है, वो कॉइन है जिसको एक दो महीने में काफ़ी अच्छा इंस्टीट्यूशंस का अटेंशन मिला है, इंस्टीट्यूशंस ने बाय किया है, है ना, और एक स्ट्रॉन्ग crypto की लिस्ट में आता है Ldo. काफ़ी बार हम डिस्कस कर चुके हैं। तो यहाँ पे today revealed a partnership with the leading Ethereum liquid staking protocol, और किसके साथ? Swiss Bank के साथ। यहाँ पे कुछ यूज़ न्यूज़ को लेके Ldo में तो पंप भी देखने को मिला है। अभी रिसेंटली हमने डिस्कस किया था 6900 बर्न हुए थे आईएनजे, और यहाँ पे फिर से अनदर आईएनजे का बर्न देखने को मिला है। ये वो कॉइन है जो 3000% पंप हुआ 2023 में। तो another INJ burn is scheduled to happen tomorrow. To date over the 200 million dollar in I N J has been burn और 200 मिलियन डॉलर के I N J अब तक बर्न किए जा चुके हैं। In approximately 13 hours 6200 I N J will be added to the amount. तो 6200 I N J यहाँ पे बर्न होने वाले हैं, ठीक है। टुमारो का यहाँ पे अपडेट है। तो आज की इस वीडियो को करेंगे यहीं पे एंड। बाकी अपडेट नेक्स्ट वीडियो में। किसी भी crypto में इन्वेस्ट कर रहे हैं रिसर्च करें, बिना रिसर्च के कोई crypto परचेज ना करें। और तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।